Welcome to learn basics. VLW का जो सिलेबस हमने शुरू किया है उसमें एक टॉपिक है Space Orientation, उसके आज ये MCQ में लेके आया हूँ। ठीक है, तो टोटल फाइव क्वेश्चंस हैं इसके अंदर, तो एक एक करके हम इसको देखेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है which is the figure after rotation. ठीक है, ये हमारे पास एक स्क्वायर दिया गया है, इसके अंदर ये सर्कल्स हैं, कोई फील्ड है और कोई अनफिल्ड है। ठीक है, ये वाले सर्कल जैसे फील्ड है, ये भी फील्ड है, ये डिफरेंट कलर है, ये कलर डिफरेंट है, ये कलर डिफरेंट है, ये ब्लैक है और ये देखिए इनका कलर जो है डिफरेंट है। हमें बताना है कि जब इसको रोटेट करेंगे इस फिगर को तो नेक्स्ट कौन सा फिगर जनरेट होगा। ठीक है, तो सबसे पहले शुरू करेंगे। इसमें अगर देखेंगे तो यूनिकनेस हमें क्या नज़र आ रही है, इसमें हमें यूनिकनेस नज़र आ रही है कि ये फोर सर्कल जो है इकट्ठे हैं सेकंड रो सेकंड रो में। ठीक है, तो देखेंगे फोर सर्कल्स कहाँ पर आ रहे हैं इकट्ठे, तो इसमें देखो थ्री सर्कल्स हैं, थ्री इधर भी थ्री, इधर टू, इधर थ्री थ्री, तो इधर फोर सर्कल्स इकट्ठे नहीं है, यहाँ पर भी फोर सर्कल नहीं है। इस फिगर में जब चलेंगे तो देखो यहाँ पे फोर सर्कल्स आ रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे फोर सर्कल्स आ रहे हैं। ठीक है, सिमिलरली इस फिगर में भी चलेंगे तो ये फोर सर्कल्स आ रहे हैं। इसका मतलब है हमारा आंसर या तो ये होगा या ये होगा। फर्दर इसको देखेंगे हम, इसको जब और फर्दर देखेंगे तो एक हमें ये ब्लू कलर का जो सर्कल है जो ब्लैंक है एक कॉर्नर में नज़र आ रहा है और दूसरा सेकंड नंबर पे आ रहा है। हम देखेंगे कौन से कॉर्नर में ये वाला सर्कल हमें मिलता है। ठीक है, तो कॉर्नर में हमें इसमें तो ये कॉर्नर में नहीं आ रहा है। ठीक है, इसमें कहीं भी कॉर्नर में नहीं आ रहा, तो इसमें कॉर्नर में आ रहा है। ठीक है, इसमें कॉर्नर में आ रहा है। उसके अलावा जो उसके साथ वाला सर्कल जो तीसरे नंबर पर, यानी अगर ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, तो ये थर्ड है, तो तीसरे नंबर पर है। इससे तीसरे नंबर तो यानी ये आ रहा है, इसका मतलब यही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो सी पार्ट क्या हमारा आंसर होगा, क्योंकि डी जो है सेटिस्फाई नहीं कर रहा। आ, इसको अगर रोटेट करेंगे तो ये वाली फिगर जो है नहीं बनेगी। कौन सी फिगर बनेगी? सी पार्ट जो है वो बनेगा। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर टू अब हमारे पास है, what would the three D shape look from above. बोलता है ये हमारे पास एक मॉडल पड़ा हुआ है, अगर इस मॉडल को हम ऊपर से देखेंगे, ऊपर से, तो हमें कौन सी फिगर जो है वो नज़र आएगी। ऊपर से देखने का मतलब अगर जैसे ये ज़मीन पर पड़ा है, हम अगर कोई फिफ्टी मीटर ऊपर से देखेंगे तो हमें कौन सा फिगर जो है नज़र आएगी फिफ्टी मीटर से। ठीक है, तो चलते हैं एक एक करके फिगर की तरफ चलेंगे। फर्स्ट ए की तरफ चलते हैं। देखो ऊपर से जब देखेंगे तो एक ये ऐसे दिखेगा, ये एक स्क्वायर ऐसे दिखेगा, ये वाला स्क्वायर। ठीक है, तो एक स्क्वायर इधर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। देन ये फिगर हमें दिखेगी ऐसी, ये वाली फिगर ऊपर से।
ठीक है, तो ये वाली फिगर देखो इधर आ रही है, ये वाली फिगर, ठीक है। देन ये वाली फिगर साथ में इसके, तो देखो ये वाली फिगर इधर, देन ये वाली फिगर है, इस इससे थोड़ा सा आगे ये निकला हुआ है, तो ये आगे निकला हुआ है, तो ये वाली फिगर क्या है, ये वाली फिगर जो है हमें ऊपर से दिखाई देगी। चलते हैं सेकंड पार्ट की तरफ। ये तो हमारा बन रहा है, सेकंड पार्ट की तरफ देख रहे हैं, ये देखिए ये क्या दिया है, एक एक ये स्ट्रिप दे रखी है रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर स्ट्रिप है, फिर छोटी ये स्ट्रिप्स जो है छोटी होती जा रही हैं, तो ऐसा तो इधर कहीं नहीं है कि स्ट्रिप्स जो है छोटी छोटी होती जा रही, तो इसका मतलब ये आंसर तो नहीं होगा। इसकी तरफ चलेंगे तो देखो ये क्या है, आ, ये तीन स्ट्रिप्स दे रहा है, एक दो और तीन। हम देखेंगे हमारे में देखो एक और ये दूसरी स्ट्रिप है, ठीक है। इधर से अगर चलेंगे तो एक और ये दूसरी स्ट्रिप है, तो तीन स्ट्रिप्स तो हमारे पास है ही नहीं, ठीक है, और वो भी मीन्स एक लाइन के अंदर, तो इसका मतलब है कि ये वाली फिगर जो है वो भी हमारा आंसर नहीं है। अब इसकी तरफ चलते हैं फोर्थ पार्ट की तरफ। दिस देखो इसमें ये है, ये इधर हम इसको आ, कर सकते हैं। उसके अलावा ये था हमारे पास ये फिगर, लेकिन ये जो है उसके साथ टैली नहीं कर रही है हमारे पास, ठीक है, क्योंकि ये इधर ये जो रेक्टेंगल आ गया इधर ये वाला साइड, ये नहीं आना चाहिए था, इसका मतलब ये भी नहीं है। तो ये जो हम सोच रहे हैं कि हमारा आंसर ये होना चाहिए, ये बिल्कुल ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या हो गया, ए पार्ट हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है, if the paper was folded into a cube. ये एक पेपर हमारे पास है, तो इसके ऊपर ये कुछ आकृतियाँ, कुछ निशान जो है बने हुए हैं पेपर के पास। बोलता अगर इसको फोल्ड किया जाए और एक क्यूब के फॉर्म में, क्यूब का फॉर्म कैसा होता है, क्यूब होता है ऐसा, तो बोलता अगर ये फोल्ड किया जाए इस पेपर को और एक क्यूब बनाया जाए तो which of the following shapes it will look like, तो कौन सी शेप हमारे पास बनेगी, ठीक है। अब चलते हैं, आ, कैसे चलेंगे हम। देखो ये फिगर दे रखी है हमारे पास कि ये आ, देखो ये इसको रिलेट कर रहा है, ये वाली साइड जो है इसको रिलेट कर रही है, और ये दो जो हैं ये इधर आ रहे हैं, तो क्या ये साथ में आएंगे? देखो जब इसको फोल्ड करेंगे तो ये वाली साइड जो है ये साइड आ जाएगी, ठीक है, और ये भी एक साइड बन जाएगी, ये भी साइड बन जाएगी एक, और ये भी साइड बन जाएगी, ठीक है। ये वाली साइड जो है बॉटम बन जाएगा, ये क्या बन जाएगा, ये बॉटम बन जाएगा, और ये इसका टॉप बन जाएगा, ठीक है। तो बोल रहा है, एक बार इसको रब करेंगे ज़रा।
अब ये देखो, ये इसके साथ जो है ये वाला आना आ रहा है क्या, इस वाले के साथ बोल रहा है ये वाला आना चाहिए, तो ये तो नहीं आएगा क्योंकि ये बॉटम, ये वाली साइड जो है बॉटम है और ये वाले टॉप है, तो ये इसको रिलेट तो कर ही नहीं रहा है। ये बोलता है कि ये दोनों साथ में आ रहे हैं, ये तो अपोजिट आ रहे हैं, ये इसका अपोजिट होगा क्योंकि ये बॉटम में रहेगा तो ये वाला साइड जो है, ये वाला साइड टॉप में रहेगा और ये वाला क्या है बॉटम में रहेगा, तो ये इसलिए ये आंसर नहीं होगा ए पार्ट वाला, ठीक है। अब चलते हैं बी पार्ट की तरफ। बी पार्ट में क्या है, ये एक ये वाला और ये देखो एक ही चीज़ है, और ये तीन ये और तीन ये। अब ये देखेंगे कि ये साइड जो है साथ में है कि नहीं है, तो जब इस जब इसको इनको फोल्ड करेंगे हम तो ये साइड्स बन जाएंगी, जो ये क्यूब है इसकी साइड्स बन जाएंगी ये, ठीक है। तो ये ये वाली साइड जो है इसके अपोजिट हो जाएगी, ठीक है बच्चों। ये वाली साइड जो है जिसके थ्री डॉट्स, ये वाली साइड जो है इसके अपोजिट हो जाएगी, लेकिन इधर तो ये साथ में बता रहा है, ठीक है, इधर ये क्या है साथ में बता रहा है, तो इसलिए ये भी आंसर नहीं होगा। इसमें चलते हैं, इसमें भी यही चीज़ आ रही है कि ये इसके साथ में आ रहा है, तो यही रीज़न इधर भी लगेगा क्योंकि ये इसके अपोजिट होना चाहिए था, तो इसलिए सी पार्ट भी जो है वो आंसर नहीं होगा। अब चलते हैं फोर्थ ऑप्शन की तरफ। अब ये जो ये है और इसके अलावा ये थ्री डॉट्स हैं, देखो ये टॉप बन रहा था हमारा और ये क्या बन रहा था, ये हमारी साइड बन रही थी, ठीक है। तो ये आ सकता है कि ये टॉप बन जाए, ये वाली साइड जो है जब ये फोल्ड करके ऊपर आ जाएगी ये साइड बन जाएगी, तो टॉप के साथ साथ एक ये वाली साइड आ सकती है, तो इसका मतलब ये वाला आंसर जो है हमारा होगा। मैं इसको दोबारा रिपीट कर रहा हूँ एक बार। फोर्थ ऑप्शन में क्या था, फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है कि ये जो तीन डॉट्स हैं और ये वाली साइड जो है ये लग रही हैं आपस में, ठीक है, एक साथ में है ये। जब इसको हम बनाएंगे, एक क्यूब बनाएंगे, तो ये वाला जो है ये ये हो जाएगा टॉप, ठीक है, ये वाला ऊपर से आ जाएगा। जब ये ऊपर से आ जाएगा तो ये साइड है। अब टॉप और ये वाली साइड तो इसके साथ जुड़ेंगी, कौन कौन सी साइड, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, ठीक है, ये इसके साथ तो जुड़ेंगे इस, इस वाले के साथ, तो ये वाली साइड जो इसके साथ भी तो जुड़ेगी, तो इसका मतलब है ये वाला फिगर जो है ये बिल्कुल ठीक बनाई गई है, ठीक है। तो आंसर होगा डी पार्ट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, three different position of the same dice are shown. एक डाइस हमारे पास है, ठीक है, एक डाइस हमारे पास है, एक डाइस हमारे पास है और उसका क्या है, बोल रहा है कि same dice are shown below, three different position of same dice are shown below, which symbol on the face opposite the face showing star, ठीक है। तो स्टार के अपोजिट कौन सा सिंबल होगा ये पूछा गया कि स्टार जहाँ पे है, ये देखो ये स्टार है तो इसके अपोजिट ये बैक वाली साइड में इसके अपोजिट ये वाली साइड रहेगी, तो बोला उसके सिंबल क्या होगा, तो वो हमें डिटरमाइन करना है। उसको डिटरमाइन करने के लिए क्या है, हम देखेंगे कि एक देखो इन दो फिगर्स को रिलेट करेंगे, कौन से वाले को, एक तो इसको और इसको रिलेट करेंगे। देखोगे आप तो दो साइडें हमें इधर नज़र आ रही हैं, एक में डॉलर लिखा हुआ है, एक में एंड लिखा हुआ है, और इसकी दो जो बाकी साइड है वो इधर नज़र आ रही है, यानी चारों साइड हमें पता चल गया कि डॉलर है, देन एंड है और प्लस है और स्टार है, ठीक है। तो यानी इनमें से अब कौन से सिंबल अपोजिट होगा, ये वाला सिंबल जो है अपोजिट नहीं हो सकता। ये क्यों अपोजिट नहीं होगा, क्योंकि ये तो इसके साथ में है, ठीक है। देखो दोबारा मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ कि ये हम दो साइड्स लेंगे, दो साइड्स लेंगे तो ये बता रखा है कि ये स्टार है और ये भी स्टार है, स्टार स्टार है तो इसका मतलब स्टार इसकी दो साइड्स हमें दिख रही है, इसमें भी दो दिख रही है, यानी टोटल चारों साइडें हमें इस एक फेस की दिख रही हैं, इस जहाँ जहाँ के ऊपर स्टार है, यानी एक ये, दूसरा ये, तीसरा और चौथा। हमें पूछा गया है कि स्टार के अपोजिट क्या होगा, स्टार के अपोजिट इन दोनों में से कोई ना कोई होगा, लेकिन ये नहीं होगा। ये क्यों नहीं होगा, ये बिल्कुल साथ में ही है। हमें चाहिए इस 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 जगह पे, इस साइड में इनमें से कौन सा होगा, तो या ये, या तो ये होगा या ये होगा, ठीक है। इधर से ये पता चल गया कि इसमें क्या है, प्लस हमारा आंसर नहीं होगा, तो प्लस जो है वो हमारा आंसर नहीं होगा, या तो हमारा डॉलर होगा या एंड होगा, ठीक है। तो आंसर में हमें डॉलर तो गिवन ही नहीं है, हमें सिर्फ क्या दिया गिवन है, एंड, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एंड हमारा आंसर आ जाएगा ये, ठीक है। तीसरी की हमें देखने की ज़रूरत नहीं पड़े। एक बार चलते हैं तीसरे की तरफ, अगर इधर से कुछ हम डिटरमाइन कर पाते। यहाँ पे दिखाया गया है एंड, ठीक है, एंड और ये प्लस दिखाया गया, तो प्लस के देखो इधर से भी हम पता कर सकते हैं, प्लस के साथ में क्या है, एंड दिखाया गया है, ठीक है, यानी प्लस और एंड जो है वो साथ में ही है, तो उसकी ज़रूरत नहीं हमें पड़ेगी क्योंकि हमें इधर से ही आंसर आ गया, इसको थर्ड पर जाने की ज़रूरत नहीं हमें। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ये भी क्वेश्चन नंबर फोर की तरह है, तो बोला four positions of a dice are given below, एक डाइस है उसके चार पोजीशन दे रखे हैं, ठीक है। अब बोला गया है कि क्वेश्चन में क्या निकालना हमें, find the number on the face opposite to the face showing four. Four के अपोजिट का क्या आएगा, ये फोर हमारे पास है, इसके अपोजिट यानी इस वाली साइड पे क्या आएगा, ठीक है। अगर हम देखें इस फिगर से, अगर हम देखें इन दोनों फिगरों को लें, देखो टॉप पे दोनों के टू टू है, टू टू अगर है तो एक तो फोर आ रहा है, एक वन आ रहा है, एक थ्री आ रहा है, एक फाइव आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब हमें टू के साथ वाली, टू के साथ वाली कौन सी साइड होंगी, चारों साइड हमें पता चल गई टू की, वो कौन कौन सी, तीन, ये आ गई फर्स्ट साइड, ये सेकंड साइड, ये थर्ड साइड और ये फोर्थ साइड, ठीक है। अब क्या है कि हमें क्या है, फोर के अपोजिट निकालने के लिए बोला गया, लेकिन फोर के साथ में गिवन हमारे पास वन है, तो इसका मतलब वन हमारा आंसर जो है वो नहीं होगा, क्योंकि हमें फोर के अपोजिट चाहिए। अब फोर के अपोजिट या तो थ्री होगा या फाइव होगा, ठीक है, इन दोनों में से कोई है, तो थ्री और फाइव हमारे पास दो आंसर्स हैं, ठीक है। अब चलते हैं इस साइड, कुछ मदद ले पाते हैं क्या, इधर हम देखते हैं। देखो सिक्स है यहाँ पे और इधर भी सिक्स है, ठीक है। अब एक साइड सिक्स के क्या है, वन आ रहा है, दूसरी फिर एक फाइव है, फाइव के साथ में बता रहा है वन और फाइव के साथ में बता रहा है थ्री, यानी फाइव के इस साइड वन है तो पिछली वाली साइड क्या होगा थ्री, क्योंकि इधर गिवन है, इसका मतलब तीन इधर है। तो फाइव के अपोजिट क्या होगा, इसका मतलब है वो फाइव के अपोजिट जैसे इधर टू था तो फाइव के अपोजिट हमारा क्या आना चाहिए, देखो इधर क्या आ गया है वन, क्या नाम है अपना, वन के साथ में आ गया फाइव और उसके साथ में आ गया तीन। देखो इधर वन और ये ये वाला इसी साइड की बात कर रहा हूँ, देखो वन, ये वन था इधर, ये फाइव था, ये इधर थ्री, और एक क्या चीज़ बच गई है, फोर बच गया है। तो फोर कहाँ आएगा, ये फोर आएगा इस बैक वाली साइड में, ठीक है। तो हमें पूछा गया था फोर के अपोजिट क्या आएगा, तो फोर के अपोजिट क्या आएगा, फाइव आएगा हमारे पास। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ये वाला आंसर आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो ये था ये वो स्पेस ओरिएंटेशन के बारे में। होप आपको समझ आई होगी, और कुछ अगर ना समझ आई हो तो काइंडली जो कमेंट सेक्शन है उसमें मेंशन कीजिए। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जो आप हमारा चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.